हाय फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम वाल प्रॉब्लम है हमारे पास कि हमारे parents राज़ी नहीं हो रहे हैं शादी के लिए। ठीक है, वो हमारे parents हो या फिर वो हमारे Specific person के parents हो, जिसकी वजह से आप लोग marriage manifest नहीं कर पा रहे हो या देर हो रही है करने में, क्योंकि वो लोग राज़ी नहीं हो रहे हैं। आप Love vibrations भी भेज रहे हो बट उसमें भी थोड़ा टाइम लग रहा है। इन Love vibrations को और पावरफुल बनाने के लिए प्लस एक और एक्टिविटी हम टेक्निक हम यहाँ पे ऐड करने जा रहे हैं parents को मनाने वाला। ठीक है, इसको करने के बाद जो parents राज़ी नहीं हैं, एक तो वो राज़ी हो जाएंगे, प्लस आप जब ये टेक्निक करोगे तो आप देखोगे कि वही रिश्ता जो आप बनाने जा रहे हो उनसे, वो कैसे ब्लॉसम होने लगेगा, कैसे खिलना शुरू करेगा। अब आते हैं हम अपने टेक्निक्स पे, हमें करना क्या है। जो भी लोग शादी manifest करने में लगे हुए हैं Specific person के साथ एंड parents राज़ी नहीं हो रहे हैं, उन्हें सबसे पहले करना है फ़ोटोज़ इकट्ठी करनी है उन्हें। यहाँ पे चार फ़ोटोज़, चार का मतलब हो गए दो parents आपके, दो parents आपके Specific person के, चार फ़ोटोज़। यहाँ पे हम सिर्फ parents की बात कर रहे हैं, parents के अलावा और कोई भी नहीं, क्योंकि हमारी शादी में हाँ या ना दोनों को दो, दोनों चीज़ें हमारे parents के डिसीजन पे ही डिपेंड करती है। एक बार parents राज़ी हो गए तो शादी आराम से हो जाती है, और आ, वो नहीं राज़ी होते तभी ये सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हो जाती हैं जब हमें मैनिफेस्टेशन की टेक्निक्स में आना पड़ जा रहा है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे आप फोर फोटोज़ ले लीजिए। अगर इन चारों parents में से दो आपके, दो उनके, चार parents हो गए, चारों में से अगर आई uh, मीन जो लोग राज़ी नहीं हैं, चारों में से जो राज़ी नहीं है पेरेंट, कई दफ़ा ऐसा होता है कि मेरे मम्मी पापा मान गए हैं पर मेरे बीएफ के फादर मदर नहीं मान रहे हैं। ठीक है, तो इन चारों में से जो भी लोग राज़ी नहीं हैं उनकी फ़ोटोज़ लेनी है आपको। उनकी फ़ोटो लेकर के आपको करना क्या है, आप एक रजिस्टर लेंगे या एक प्लेन पेपर ले लीजिए, ब्लैंक पेपर, उसमें उनकी फ़ोटोज़ को स्टिक करेंगे। स्टिक करने के बाद उनकी फ़ोटो के नीचे उनका नाम लिखेंगे। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये आएगी लोगों को कि कुछ लोग कहेंगे कि हमारे पास तो फ़ोटोज़ ही नहीं है। आज के डेट में फ़ोटो निकालना या लेना बहुत मुश्किल नहीं है, व्हाट्सएप के स्टेटस से मिल जाता है, हर जगह से अवेलेबल होता है। बट I don't know, अगर नहीं मिले आप लोगों को फ़ोटोज़ तो आप फ़ोटोज़ की जगह पे एटलीस्ट नाम लिखिएगा विथ रिस्पेक्ट। ठीक है, विथ रिस्पेक्ट आप नेम लिखेंगे वहाँ पे प्रॉपर श्री या मिस्टर या मिसेस श्रीमती करके वहाँ पे नेम लिखिए। नेम लिखने के बाद फ़ोटो स्टिक करके नेम लिखने के बाद आपको क्या करना है, उन अब वो जो पेरेंट हैं वो चाहे उनके हैं या आपके हैं, उनके लिए आपको क्वालिटीज़ लिखनी है, उनकी क्वालिटीज़ लिखनी है आपको।
अगर आपको लगता है कि उनके parents में क्या क्वालिटीज़ हैं आपको नहीं पता है, तो प्लीज़ अपने आ, हो सके तो कांटेक्ट कीजिए अपने बॉयफ्रेंड से, आप उनसे पूछिए कि आपके parents में क्या क्वालिटीज़ हैं, प्लीज़ मुझे बताइए, ठीक है। और अगर ऐसा है कि आप दोनों कम्युनिकेशन में नहीं हैं अभी, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड में ही कम्युनिकेशन नहीं है किसी वजह से, तो कोई बात नहीं, आप खुद से उनकी क्वालिटीज़ को वहाँ पे पेन डाउन कीजिए। सी, parents में ऑलमोस्ट सबके एक ही क्वालिटी होती है कि सब parents अपने अपने बच्चों के लिए पूरे केयरिंग होते हैं, लविंग होते हैं, अपने बच्चों के बारे में ही सोचते हैं, उनके फ्यूचर की चिंता हर parents को होती है। तो जो कॉमन सारी क्वालिटीज़ हैं वो क्वालिटीज़ आप वहाँ पे लिखेंगे। क्वालिटीज़ लिखते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि आप सबसे पहले उनका नाम लिखेंगे, फिर उनकी क्वालिटी लिखेंगे। अगर आप क्वालिटी पाँच लिख रहे हैं तो पांच बार आप उनका नाम लिखेंगे और उनकी क्वालिटी लिखेंगे। जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम किसी का नाम ले लेते हैं, सपोज हम ले लेते हैं राम, तो राम के लिए हम लिखेंगे मिस्टर राम, आप बहुत अंडरस्टैंडिंग हैं, thank you thank you thank you. Her quality के बाद thank you thank you thank you three times लिखना ही है, ओके। सेकेंड क्वालिटी आपने लिखी मिस्टर राम आप बहुत अंडरस्टैंडिंग है, thank you thank you thank you. इस तरह से करके फाइव क्वालिटीज़ आपको वहाँ पे लिखनी है। अब ये क्वालिटीज़ आप कोशिश कीजिए कि आप बैठ करके, अगर कभी आप, हो सकता है आप लोग जब अच्छे टर्म्स में थे आप और अपने बॉयफ्रेंड के साथ, तो parents की बातें भी होती हैं, parents के बारे में भी कुछ अच्छी बातें हुई होंगी, तो वहाँ से सोच के उन बातों को निकालिए, उनको पेन डाउन करिए यहाँ पे। इन सबको लिखने के बाद आपको क्या करना है कि आप जैसे ही आपने पाँच दस मतलब मिनिमम फाइव क्वालिटीज़ आपको लिखनी ही है चारों parents की, चारों में से जो राज़ी हैं उनकी नहीं, जो नहीं राज़ी हैं उनके फ़ोटो स्टिक करके, बार बार बता रही हूँ मैं, जो नहीं राज़ी हैं उन्हीं की फ़ोटो स्टिक करनी है और उनकी फाइव क्वालिटीज़ तो कम से कम लिखनी है, फाइव से ज़्यादा टेन ट्वेंटी जितनी लिखनी है लिख दीजिए, मिनिमम फाइव लिखनी ही है वहाँ पे। तरीका बता दिया मैंने आपको कि कैसे लिखना है, ओके। ये क्वालिटीज़ लिखने के बाद इनकी क्वालिटीज़ के नीचे आपको तीन लाइन की अफर्मेशन लिखनी है। वो अफर्मेशन में आप क्या लिखेंगे? सबसे पहले आप लिखेंगे, आपको सबसे पहले यहाँ ग्रेटफुल होना है। अफर्मेशन लिखने से पहले भी मैं एक चीज़ बता दूं कि आप अब जब यहाँ पे जिन लोगों से आप अपना रिश्ता manifest करने चाह करना चाह रहे हो कि वो राज़ी हो जाएं, ठीक है, क्योंकि उनकी ना की वजह से ही आप लोगों की शादियां रुकी हुई है। सबके साथ सेम प्रॉब्लम है, parents राज़ी नहीं है, वो caste issue है, लॉन्ग डिस्टेंस है, लड़की पसंद नहीं, लड़का पसंद नहीं, कुछ भी इशू है, बट वो है रिलेटेड parents से कि parents राज़ी नहीं है। क्योंकि ये सबको पता है कि एक बार अगर parents हाँ बोल दे तो फिर तो शादी में रुकावट होने की कोई गुंजाइश ही नहीं रह जाती, शादी फिर होनी ही है। यहाँ पे हम सारा काम कर रहे हैं parents की हाँ के लिए, parents को हाँ बुलवाने के लिए। और ये ध्यान रखिएगा कि आप parents से जो हाँ आप बुलवाना चाह रहे हो वो बुलवाना चाह रहे हो उनके बेटे के लिए या उनकी बेटी के लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे जिनसे टकरा रहे हो वो है ब्लड रिलेशन, ठीक है। आप ब्लड रिलेशन से टकरा रहे हो, ब्लड रिलेशन से हम टकरा के उनकी हाँ मांग रहे हैं उन्हीं के संतान के लिए कि वो हाँ दे दे कि हम उनके संतान से शादी कर लें, उनकी संतान हमारा, हमारी लाइफ पार्टनर बन जाए या हमारा लाइफ पार्टनर बन जाए, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इससे हाँ निकलवाने के लिए आपको एक ही एक ही काम है जो आप कर सकते हो, वो है उनके रिश्ते के लिए ग्रेटफुल थैंकफुल होना, उनकी क्वालिटीज़ के लिए Thankyou thankyou बोलना। उनकी क्वालिटीज़ जब आप thank you thank you thank you continuous बोलोगे, ग्रेटफुल होगे उनके लिए, वो बढ़ेगा बढ़ेगा और वही रिफ्लेक्शन वापस से आपको मिलेगी। जब वो रिफ्लेक्शन वापस आपको मिलेगी वो हाँ के रूप में मिलेगी, समझ रहे हो आप लोग। अब आपको क्या करना है, ये जब आपने क्वालिटीज़ लिख दी उसके नीचे लाइंस में तीन लाइंस की अफर्मेशन जो आप लिखोगे, सबसे फर्स्ट अफर्मेशन होगी आपकी कि आप उनको थैंक यू और ग्रेटफुल होकर के बोलोगे इस बात के लिए कि उन्होंने जिसे जन्म दिया है वो आपके लिए अवेलेबल है एज अ लाइफ पार्टनर और या as a love partner, as a partner, as a specific specific person, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे कि I am very happy and grateful कि आपने uh, कि I am in love with your son, name लिखेंगे, relationship is not understood by universe, ठीक है। वहाँ पे सिर्फ सोल एनर्जीज रिकॉग्नाइज होती हैं एंड एनर्जी सोल सारे नेम से डिनोटेड हैं, तो प्लीज़ नेम लिखिए, relationship वहाँ रिकॉग्नाइज नहीं होता, ठीक है। इसलिए नेम लिखिए कि I am so happy and blessed that so and so person is available, मेरे पास है कि मैं उनसे प्यार कर सकती हूँ जिन्हें आपने पैदा किया है, जो आपकी पैदाइश है, जिन्हें आपने बर्थ दिया है, तो इसलिए I am very grateful, very happy, thank you thank you thank you. ये लिख दिया आपने। सबसे पहला थैंकफुलनेस आपने इसलिए प्रेजेंट किया है कि उनकी वजह से ही आपका पार्टनर आपके पास है, ओके। इसके लिए आपने थैंक यू कर दिया। सेकेंड थैंक्स आप देंगे कि आप ऑप्ट कर सकते हो उन्हें इसलिए कि आप उनके फैमिली के मेंबर एड ऑन होना चाहते हो। सी, आप शादी करने जा रहे हो उस पर्सन से जो उनकी ही संतान है, तो आप जब इनसे शादी कर लोगे तो आप उनकी फैमिली में as a family member enter करोगे, राइट। फैमिली मेंबर एंटर होने के लिए, उनकी फैमिली में एंटर होने के लिए आपको थैंक यू बोलना है। यहाँ पे आप लिखोगे I am happy and grateful, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत धन्यवाद देती हूँ मैं आपका कि आप मुझे वधू के रूप में ब्राइड, मतलब दुल्हन जो भी है अपने वधू तो नहीं कह सकते because relationship is not recognise, तो आप ये लिखो अपने सन के लाइफ पार्टनर एंड अपना नाम, ठीक है, के रूप में आप मुझे एक्सेप्ट करने वाले हो, मैं आपकी फैमिली मेंबर बन के आने वाली हूँ, इसके लिए thank you thank you thank you, ये लिख दिया। थर्ड लाइन आप जो लिखोगे वो ये लिखोगे, सी बिकॉज आप अपने parents का ओहदा दूसरे parents को माँ पापा बोल के तभी देते हो जब आप उनके फैमिली में या फिर आप उनकी डॉटर इन लॉ या सन इन लॉ बन करके एंटर करते हो, तभी हम उनको मम्मी पापा बोलते हैं, ठीक है। तो आपको एक और नए नए parents मिलने जा रहे हैं। हमारे पास अपने parents होते हैं और हमें इन लॉज के रूप में एक और parents मिलते हैं, तो उनको वो parents हमें मिल रहे हैं, इसके लिए भी ग्रैटिट्यूड यहाँ एक्सप्रेस करना है, ग्रेटफुल होना है। थर्ड थर्ड अफर्मेशन जो उसके नीचे लिखोगे, आप लिखोगे कि मैं बहुत I am very happy and thankful कि मेरे को एक नए parents के रूप में आप लोग मिल रहे हैं। Thank you, thank you, thank you. बहुत सिंपल रखना है, सोबर रखना है और ये तीन लाइंस की अफर्मेशंस आप लोगों को लिखनी है। इसके बाद thank you, thank you, thank you लिखना है। अब आपको करना क्या है, डेली की एक्टिविटी है। जब तक ये तो आप अब थोड़े देर में अब यहाँ पे कमेंट्स में आप लिखोगे कितने दिन करना है, तो कितने दिन का आ, बस यही है कि जब तक वो parents राज़ी नहीं हो जाते हैं तब तक प्लीज़ उनकी क्वालिटीज़ को पढ़िए और ये तीन लाइन की अफर्मेशन बोलते रहिए। एवरी डे मॉर्निंग नाइट कीजिए, कम से कम। मॉर्निंग नहीं कर सकते तो नाइट में सोने से पहले करके सोइए। हार्डली दो मिनट का टाइम लगेगा पढ़ के बोलने में, इससे ज़्यादा का कुछ भी नहीं है। तो जो लोग राज़ी नहीं हैं उनको राज़ी करने के लिए इतने सारे टेक्निक्स कर रहे हो, ये दो मिनट की चीज़ करके प्लीज़ सोना, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। ओके, अब जब आपने ये लिख लिया, अब जिन लोगों को है कि हम कब तक करते रहेंगे कब तक, तो एटलीस्ट कम से कम 21 डेज तो करना ही करना, ठीक है। प्लस इसके साथ साथ जो parents को Love vibration भेजने वाली टेक्निक है वो प्लीज़ आप लोग भेजते रहिएगा। इसके साथ भेजेंगे बहुत इफेक्टिवली काम करेगा, ठीक है। ये आप लोगों को करना है और ये अफर्मेशंस, ये क्वालिटीज़ डेली आप लोगों को रिवाइज करना है, रिपीट करना है, ओके। और अब से अपने parents के लिए या उनके parents के लिए जो राज़ी नहीं है उनके लिए पॉजिटिव चीज़ें ही बोलनी है। ये नहीं बोलना है कि मेरे घर वाले, मेरे Specific person के घर वाले राज़ी नहीं हो रहे हैं। आपको हमेशा ये बोलिए कि वो राज़ी हैं, वो राज़ी हो चुके हैं। Thank you, thank you, thank you. Keep saying this to yourself. जितना बोलोगे उतनी वाइब्रेशन जाएगी, उतना उनकी ना को हाँ में बदल देगी। ट्रस्ट यूनिवर्स, यूनिवर्स पे भरोसा रखो। Universe has no boundaries, universe has tremendous powers. क्या कैसे हो जाएगा आपको भी पता नहीं चलेगा। ये सारी चीज़ें जो भी हम बोल रहे हैं ये आप डेली डेली करिए, इससे आपके सबकॉन्शियस लेवल तक बात जाएगी एंड वो manifest हो जाएगी, उनकी ना हाँ में आराम से आपको मिल जाएगी बहुत ईजीली, ठीक है। ये करिए, बहुत सिंपल है। एंड Love vibrations भेजते रहिए parents को। सबसे बड़ी बात है कि उनके लिए रिस्पेक्ट अपने हार्ट में हाई रखिए। बेशक से वो ना भी बोल रहे हैं तब भी आपको हाई रखना है, तभी जाके आप manifest कर पाओगे। जब तक आप ग्रेटफुल नहीं होगे उनके रिश्ते के लिए तब तक आप रिश्ता नहीं बना पाओगे उनसे। किसी चीज़ को बढ़ाना है आपको, सी उनका रिश्ता ऑलरेडी है उनके बेटे के साथ, आप वहां पे डॉटर इन लॉ के साथ एंट्री करोगे या सन इन लॉ के साथ एंट्री करने जा रहे हो तो आप अपने रिश्ते को बढ़ा रहे हो उस रिश्ते में रिश्ते में। तो आप प्लीज़ ध्यान रखिएगा, यूनिवर्स का नियम है जिसके लिए ग्रेटफुल होंगे वो बढ़ेगा, जिसके लिए कोसेंगे वो ख़त्म क्या बिल्कुल ही समाप्त हो जाएगा। आपको रिश्ता बढ़ाना है, आप शादी का मतलब होता है रिश्ते बढ़ते हैं हमारे, तो प्लीज़ जो रिश्ता ऑलरेडी है उसके लिए ग्रेटफुल होना शुरू होइए। ना हमें आराम से बदलेगी, वो आपको एक्सेप्ट भी करेंगे। आप खुद अपनी एक पॉजिटिव वाइब उन्हें भेज देंगे जो उनके आप उनके थॉट्स को आपके लिए एक तरह से रीप्रोग्राम कर देगी, आपके लिए बिल्कुल बदल देगी। और आपको अगर वो नापसंद कर रहे थे तो वो आप खुद देखोगे कि धीरे धीरे वही लोग आपको पसंद करने लग जाएंगे। So just do it and parents की ब्लेसिंग्स लो आप लोग आराम से ऐसे करके, ठीक है। जितनी क्वालिटीज़ को प्रेज करोगे उतना ज़्यादा parents की ब्लेसिंग्स मिलेंगी आपको। ये कीजिए and universe is there with you. बहुत जल्दी ही ना, ना को हाँ में बदल देंगे एंड आप लोगों की शादी भी आराम से manifest कर पाएंगे आप लोग। Thank you so much.